स्टैंडर्ड 10 Mathematics के इस वीडियो सीरीज़ में हम डिस्कशन कर रहे थे चैप्टर 1 Real Numbers के बारे में। Real Numbers के बारे में ऑलरेडी 3 वीडियोस बन चुका है और उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ। आप अगर उनको नहीं देखे हैं तो पहले उनको देख लें ताकि आज का वीडियो आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Exercise 1.1 का question number 3। An army contingent of 616 members is to march behind army band of 32 members in a parade. The two groups are to march in the same number of columns. What is the maximum number of columns in which they can march? मतलब ये है कि एक आर्मी का ग्रुप है जिसमें 616 मेंबर है, 616 मेंबर्स हैं, जिन्हें एक पैरेड में मार्च पास्ट करना है। 32 मेंबर का एक बैंड है, आर्मी बैंड। उस 32 मेंबर के आर्मी बैंड के पीछे पीछे 616 मेंबर जो है आर्मी के कॉन्टिंजेंट का, आर्मी के ग्रुप का, उसे पैरेड करना है। और the two group are to march in the same number of columns. और इसमें आपको दो ग्रुप को सेम नंबर ऑफ columns में मार्च पास्ट करना है, एक तो वो कॉन्टिंजेंट और एक बैंड। इन दोनों ग्रुप को दो कॉलम बना करके और दोनों कॉलम में सेम नंबर ऑफ पीपल्स रहने चाहिए, सेम नंबर ऑफ आर्मी रहने चाहिए और ये मार्च पास्ट करेंगे। What is the maximum number of columns in which they can march? तो इस तरह से कितने सारे कॉलम बनने चाहिए जिनमें वो दो ग्रुप इजीली एडजस्ट हो जाए और मार्च पास्ट हो सके। तो यहाँ पर बोला गया सेम नंबर ऑफ columns, जितने भी कॉलम होंगे दोनों ग्रुप के लिए सेम है, तो उनमें वे मार्च पास्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर पूछा गया what is the maximum number of columns. तो जब आपको पूछा गया है what is the maximum number of columns, तो एक बात स्पष्ट है यहाँ पर कि आपको करना है एच सी एफ फाइंड, है ना। मैक्सिमम नंबर ऑफ columns पूछा गया है तो सिंपली आपको कुछ ज़्यादा सोचना नहीं है, आप सिंपली उसमें हाँ एच सी एफ फाइंड करने के लिए जो Euclid's division algorithm का प्रोसेस है उसे अप्लाई कर दें। यानी देखें सॉल्यूशन में हम लिखने वाले हैं कि HCF of 616 and 32 will give the maximum number of columns in which they can march. सबसे पहले हम लोग ये लिखेंगे क्योंकि हमें मैक्सिमम नंबर फाइंड करने बोला है तो हम लोग एच सी एफ फाइंड करेंगे इसमें। According to Euclid's division algorithm to find the HCF, हमें पता है कि यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिदम में एच सी एफ फाइंड कर सकते हैं। उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हमें करना पड़ता है a equal to B Q plus R. तो यहाँ पर जो a है वो है 616 एंड 32 को हम लोग लेंगे b, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है 616 बड़ा है और 32 छोटा है, तो जो बड़ा होता है उसे हम लोग a लेते हैं और जो छोटा होता है उसे हम लोग b मान लेते हैं। तो सबसे पहले हम डिवाइड कर रहे हैं 616 को बत्तीस से, तो हमें डिवाइड करने पे मिल रहा है 616 इक्वल टू 32 से डिवाइड करने पे मुझे मिला क्वेश्चन मिला मुझे 19, और एज अ रिमाइंडर जब डिवाइड कर रहा हूँ मैं तो पूरी तरीके से डिवाइड हो नहीं रहा है, लेकिन रिमाइंडर बच रहा है 8। This is become the remainder. अब मुझे करना क्या है, ये 32 मेरा बन जाएगा ए और ये रिमाइंडर मेरा बन जाएगा बी, और मुझे जो डिवीज़न का काम है वो करना अगेन। तो ऑब्वियस सी बात है 8 के टेबल में हम अगर पढ़ेंगे तो हम लोग जानते हैं कि 4 टाइम्स में 32 आता है, तो इस तरह से 8 4 जा 32 पूरा पूरा कट गया और मेरा रिमाइंडर जो है वो बन गया 0। तो जैसे ही रिमाइंडर 0 आ गया तो मुझे ये पता करना है कि किस नंबर की वजह से रिमाइंडर 0 आया है। तो मुझे पता है कि वो नंबर जिसके वजह से रिमाइंडर 0 आया है वो है 8, 8 वो नंबर है। तो इसलिए हम लास्ट में लिखेंगे कि the HCF of 616 comma 32 is 8, therefore they can march in 8 columns each. इसलिए उनका जो दो ग्रुप है वो आठ आठ के कॉलम में मार्च पास्ट करेंगे। दैट्स इट, यही आपका आंसर हो गया। बढ़ते हैं Question number 4 की ओर। Question number 4 हमारा है कि यूज Euclid's division algorithm या use Euclid's division lemma to show that the square of any positive integer is either of form 3m और 3m plus 1 for some integer m, जहाँ पर आपका जो m का वैल्यू होगा कोई भी इंटीजर हो सकता है। बोला गया है कि आपको Euclid's division lemma, lemma मतलब कि वही जो कुछ ऐसे प्रूवन, ऑलरेडी प्रूवन स्टेटमेंट जिनका यूज़ करते हैं कुछ और स्टेटमेंट्स को प्रूव करने के लिए, उसे हम लोग लेमा कहते हैं। तो Euclid's division lemma को यूज़ करते हुए आपको ये प्रूव करना है कि किसी भी पॉजिटिव नंबर का स्क्वायर का जो फॉर्म होगा वो या तो 3m होगा या तो 3m प्लस 1 होगा, इसके अलावा कुछ हो नहीं सकता है। अगर उस पॉजिटिव नंबर को हम 3 से डिवाइड कर रहे हैं तब ये सिर्फ और सिर्फ 3 से डिवाइड करने से ही ऐसा फॉर्म आएगा। चलें इसका सॉल्यूशन हम लोग करते हैं। मान लेते हैं कि हमारे पास कोई पॉजिटिव इंटीजर है ए, ए कोई पॉजिटिव इंटीजर है और हम इस पॉजिटिव इंटीजर को डिवाइड कर रहे हैं 3 के साथ, इसलिए हम लोग बी को 3 अज्यूम कर लिए हैं। Now then a is equal to 3q plus r. According to Euclid's division algorithm मुझे पता है a इक्वल टू क्या होता है, a इक्वल टू होता है b q plus r, a equal to होता है b q plus r, b q plus r। तो मुझे यहाँ पर पता है b का वैल्यू कितना है, b का वैल्यू ऑब्वियस सी बात है 3 है, तो मैंने directly a equal to three q plus r put कर दिया, जो एक्चुअली Euclid's division algorithm का ही हिस्सा है। तो अब हम लोग बढ़ते हैं आगे।
सिंस Euclid's division algorithm में हमें एक बात बहुत अच्छे से मालूम है कि हम जिस भी नंबर से डिवाइड करते हैं, यानी कि b का जो वैल्यू होगा हमेशा उससे छोटा होगा रिमाइंडर का वैल्यू, यानी remainder is always less than our b but greater than और इक्वल टू ज़ीरो। यानी कि हम कह सकते हैं कि हमारा जो रिमाइंडर होगा वो ज़ीरो हो सकता है इस केस में, वन हो सकता है और टू हो सकता है, क्योंकि ज़ीरो से बड़ा या बराबर तो बोला है, तो ज़ीरो से बराबर क्या होगा, ज़ीरो खुद है, और उससे बड़ा कौन हो सकता है, वन, और थ्री से छोटा यानी कि बी हमारा थ्री है, थ्री से छोटा कौन होगा, टू। तो ऑब्वियस सी बात है रिमाइंडर का पॉसिबल वैल्यूज हो सकते हैं ज़ीरो, वन और टू। यानी कि अगर हम कोई भी ऐसा नंबर लेते हैं पॉजिटिव इंटीजर और उसे मैं थ्री से डिवाइड करता हूँ तो मेरा रिमाइंडर इन्हीं तीनों में से कोई ना कोई आएगा। चलिए इसे पहले एक बार हम लोग करके देख लेते हैं। सपोज कर लो कि ए के अंदर में आपने ले लिया कोई एक पॉजिटिव इंटीजर ट्वेल्व और इस और बी का वैल्यू हम लोग को पता ही है, तो बी का वैल्यू थ्री है। हम लोग डिवाइड करते हैं थ्री से इस ट्वेल्व को डिवाइड करते हैं तो कितना मिल रहा है, थ्री फोर जा ट्वेल्व। तो ऑब्वियस सी बात है पूरा पूरा कट गया, रिमाइंडर मुझे ज़ीरो मिल रहा है। तो ये वाला पहला वाला केस हम लोगों को समझ में आ गया कि हाँ ज़ीरो आ सकता है। चलें अब कोई एक पॉजिटिव इंटीजर ले लेते हैं थर्टीन और बी तो हमारा है थ्री। चलिए थ्री को हम लोग डिवाइड कर थ्री से डिवाइड करते हैं थर्टीन को, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो अब ऑब्वियस सी बात है रिमाइंडर मेरा वन आएगा। ये वाला आपका सेकंड नंबर केस को प्रूव करता है। चले एक और एग्जांपल ले लेते हैं फिफ्टीन, तो यहाँ पर आपका बी जो है, बी कितना है, बी आपका है थ्री, ऑब्वियस सी बात है। तो इसे मैं डिवाइड करूँगा फिफ्टीन से, तो फिर से ये कट गया थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो ये तो रिमाइंडर जीरो फिर से दे दिया, यानी कि आपका पहला वाला स्टेटमेंट ही प्रूव हो रहा है दोबारा। हमको ये टू आ रहा है कि नहीं ये प्रूव करना है, राइट, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग करते हैं प्रूफ। सपोज कर लें कि हमारा एक कोई नंबर ले लेते हैं, हाँ कोई एक नंबर ले लेते हैं ट्वेंटी नाइन, ए इक्वल टू हम लोग ले लेते हैं मान लीजिए ट्वेंटी नाइन एक पॉजिटिव नंबर है और बी का वैल्यू ऑब्वियस सी बात है हमारा थ्री है। तो मैं इस डिवीज़न के एल्गोरिदम को अप्लाई करता हूँ, तो यहाँ पर मेरा उनतीस हो गया और तीन नंबर सत्ताईस, और आपका जो है यहाँ पर रिमाइंडर आ रहा है वो भी आ रहा है टू। आप कोई भी नंबर ले लें, आप कोई भी नंबर ले लें, मान लीजिए एटी थ्री ले लेते हैं, तो थ्री से डिवाइड करता हूँ मैं इसे, थ्री टू ज़ा सिक्स, कितना आ रहा है, दो आ रहा है, तीन यहाँ उतर गया तो यहाँ पर हो गया तो आपका कितना तीन सत्ते इक्कीस, क्यों तीन अट्ठे चौबीस हो जाएगा तो बड़ा है, तो तीन सत्ते इक्कीस कितना आ गया, मैक्सिमम रिमाइंडर दो आ रहा है। कभी आपका रिमाइंडर तीन या तीन से ज़्यादा हो ही नहीं सकता, तीन तो आएगा ही नहीं कभी रिमाइंडर। अगर रिमाइंडर तीन आता है इसका मतलब डिवीजन बाकी है, क्योंकि तीन से तीन डिवाइड हो जाएगा ना फिर से, तो रिमाइंडर कितना आएगा, जीरो आएगा। तो ये बात तो प्रूव्ड है कि कोई भी हमारा जो नंबर होगा बी का, बी का वैल्यू कुछ भी हो, हमेशा रिमाइंडर जो होगा वो उससे छोटा होगा और उसका रिमाइंडर का वैल्यू ज़ीरो से बड़ा या ज़ीरो के बराबर भी हो सकता है। तो यहाँ से तो बात में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं आगे, हम बात कर लेते हैं कि जब रिमाइंडर का वैल्यू हम लोगों का ज़ीरो आया, मान लेते हैं कि हम लोगों का रिमाइंडर का वैल्यू ज़ीरो आया, तो उस वक्त हमारा जो a is equal to B Q plus R का फॉर्म है वो कैसा होगा, वो होगा थ्री क्यू प्लस ज़ीरो। ऑब्वियस सी बात है कि हमने आर का वैल्यू ज़ीरो पुट कर दिया, तो three Q plus zero equal to कितना आएगा, थ्री क्यू आएगा। ओके, और बात कर लेते हैं r is equal to three Q plus one, यानी कि रिमाइंडर जब मेरा वन आ रहा है, और क्या हो सकता है, when r is equal to two then a equal to three Q plus two. तो ये मेरा तीन पॉसिबल आउटकम हो सकते हैं। अब मेरा एक्चुअल काम स्टार्ट होता है, मुझे ये प्रूव करना है कि कोई भी पॉजिटिव नंबर का स्क्वायर बराबर होगा थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के। तो चले हम सबसे पहले तीनों जो हम लोग पॉसिबिलिटीज आउटकम आए हैं उनका स्क्वायर करते हैं दोनों साइड में, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड, यानी कि ए का होल स्क्वायर और थ्री क्यू का होल स्क्वायर, मैंने इसको कर दिया, ठीक है, पहला वाला काम। सेकंड नंबर हमारा जो है ए का स्क्वायर, फिर थ्री क्यू प्लस वन का स्क्वायर, फिर ए का स्क्वायर, थ्री क्यू प्लस टू का स्क्वायर। तो इस तरीके से हम लोग तीनों जो पॉसिबल आउटकम्स हमारे पास हैं इन तीनों का हमने स्क्वायर फाइंड कर दिया। अब हम इसका स्क्वायर कितना आता है देखें तो आता है ए का स्क्वायर, तो ऑब्वियस सी बात है ए स्क्वायर आएगा, थ्री का थ्री क्यू का स्क्वायर हो जाएगा nine Q square. All right, अब बात करते हैं आगे, ए का स्क्वायर यहाँ पर हमारे पास है तो ए का स्क्वायर तो ए ही होगा, ए स्क्वायर होगा। एंड यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर हमें देख पा रहे हैं कि थ्री क्यू प्लस वन का होल स्क्वायर है, तो मैं इसको तोड़ दूंगा ए प्लस बी के होल स्क्वायर में। आप देख पा रहे हो कि आपको पता है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है A square plus B square plus two A B plus two A B. तो यहाँ पर जो आपका थ्री क्यू है उसे आप ए मान लें और ये जो वन है इसे आप बी मान लें, तो आपका ए का स्क्वायर हो जाएगा यानी कि थ्री क्यू का स्क्वायर नाइन क्यू स्क्वायर, फिर आपका बी यानी कि वन, वन का स्क्वायर वन और टू ए बी यानी कि टू इंटू ए का वैल्यू है थ्री क्यू इंटू बी का वैल्यू है वन, तो थ्री टू जो सिक्स और वन तो सिक्स क्यू हो जाएगा आपका। तो वही मैंने यहाँ सिक्स क्यू लिखा है। ठीक वैसे ही यहाँ पर भी देख पा रहे हैं कि थ्री क्यू को हम ए मान लेते हैं और यहाँ पर जो टू है उसे हम बी मान लेते हैं। तो हमारा कुछ ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो कि नाइन क्यू स्क्वायर यानी कि थ्री क्यू का स्क्वायर हो जाएगा नाइन क्यू स्क्वायर, फिर दो का स्क्वायर हो जाएगा चार और टू ए बी, तो टू इंटू ए का वैल्यू है थ्री क्यू इंटू बी का वैल्यू हमारे पास है टू, तो थ्री टू जो सिक्स, सिक्स टू जो ट्वेल्व, तो हो गया हमारा ट्वेल्व क्यू। ये हमारा टू ए बी है जो हम लिखे हैं ऑलरेडी। यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको। चलिए बढ़ते हैं अब आगे। हम लेंगे कुछ कॉमन लेने वाला काम यहाँ पर। नेक्स्ट हम लोग करेंगे कुछ कॉमन ले लेंगे। देखें तीनों में, तीनों, तीनों स्टेप में, ऐसे कि ए स्क्वायर तो ए स्क्वायर ही रहेगा और नाइन को हमने थ्री कॉमन ले लिया, तो थ्री कॉमन लिया तो क्या होगा, अंदर में थ्री क्यू स्क्वायर होगा, ठीक है। अब यहाँ पर इसमें, इसमें देखें कॉमन किसमें किसमें जाएगा, कॉमन जाएगा नाइन क्यू में, कॉमन जाएगा नाइन क्यू में और कॉमन जाएगा सिक्स क्यू वाला में। वन में कॉमन नहीं जाएगा तो मैंने वन को बाहर निकाल दिया और दोनों में कॉमन जा रहा है थ्री, थ्री को बाहर निकाला और यहाँ हो गया थ्री थ्री जा नाइन तो थ्री क्यू स्क्वायर और सिक्स क्यू में आ गया आपका थ्री टू जा सिक्स, सिक्स तो आपका टू क्यू, तो ये आपका कॉमन आया थ्री और इसमें अंदर बच गया आपका three Q square plus two Q. इसमें अभी कुछ ऐसा ही कर रहे हैं हम लोग, तो इसके आपका कॉमन जाएगा ना, इसमें से कॉमन जाएगा, इसमें से भी कॉमन जाएगा और फोर को मैंने, फोर को मैंने कर दिया, फोर को मैंने कर दिया थ्री प्लस वन के फॉर्म में, फोर को मैंने कर दिया थ्री प्लस वन। तो अगर मैं थ्री प्लस वन कर दूंगा तो ऑब्वियस सी बात है वन जो है वो निकल जाएगा बाहर और थ्री में कॉमन जा सकता है। तो मैं तीनों में यानी कि nine Q square, twelve Q और थ्री, तीनों में हम थ्री कॉमन ले लिए। तो ऑब्वियस सी बात है पहले वाले में थ्री क्यू स्क्वायर बचा, दूसरे वाले में मेरा तीन चार बारह, इस वाले में, इस वाले में तीन चार बारह तो फोर क्यू बचा, और इस तीन में तीन बाहर निकल चुका है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर वन बचेगा सिर्फ, और ये वन तो ऑलरेडी बाहर निकल चुका है। तो इस तरीके से हम देख पा रहे हैं, इस तरीके से हम देख पा रहे हैं कि हमारा जो ये थ्री है यहाँ पर कॉमन चला गया है, ठीक है। अब हम जब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो मुझे कुछ दिखेगा ऐसा, A square is equal to three K one और यहाँ पर A square equal to three K two plus one होगा, यहाँ पर थ्री के टू प्लस वन, यहाँ प्लस वन छूट गया है, यहाँ प्लस वन होगा, थ्री के टू प्लस वन। और यहाँ पर भी देख पा रहे हैं कि थ्री के थ्री प्लस वन। अब आप बोलोगे सर ये के वन के टू के थ्री क्या है, तो ये के वन को मैंने माना है ये बीच वाला, के टू को मैंने माना है ये बीच वाला, और के थ्री को मैंने माना है इसके बीच वाले को। यानी कि पहला वाला फॉर्म आ रहा है a square equal to three q three k one, दूसरा वाला आ रहा है a square equal to three k two plus one और तीसरा वाला आ रहा है a square equal to three k three plus one. तो इस तरह से हम आगे अगर हम लिखें कि where k one k two and k three are some positive integer, जिनको मैंने रिप्लेस किया है three q square, three q square plus two q, three q square plus four q plus one के बदले में, ठीक है, मैंने एज्यूम कर लिया लेट कि k one equal to three k square, k two equal to ये और के थ्री इक्वल टू ये, मैंने एज्यूम किया है। अब आगे, Hence, it can, uh, it can be said that the square of any positive integer is either of the form 3m और 3m plus 1. तो यहाँ पर मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, देखें यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये कि हम लोग यहाँ पर लिखे हैं थ्री के वन और यहाँ पर थ्री के टू प्लस वन और थ्री के थ्री प्लस वन, इन दोनों केस में देखें ये दोनों केस आपको सेम नहीं लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखें यहाँ पर भी आपका थ्री के और प्लस वन है और यहाँ पर भी आपका थ्री के थ्री प्लस वन है, दोनों में आपका जो केस है वो सेम है, लेकिन केस डिफरेंट इसमें है। तो आप मान लीजिए कि ये आपका जो है ये थ्री एम है पहला वाला केस, और इन दोनों में, इन दोनों में, इन दोनों में देखें इन दोनों में आपका सेम चीज़ है, तो आपका इसको लिख सकता हूँ मैं ये थ्री एम प्लस वन है, थ्री एम प्लस वन है, जहाँ पे के टू और के थ्री के बदले में, के टू और के थ्री के बदले में हम क्या पुट किए हैं, हम पुट किए हैं एम, क्योंकि दोनों ही केस हमारा सेम है। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि अगर हम किसी भी पॉजिटिव इंटीजर को थ्री से डिवाइड करते हैं तो उसके और उसका स्क्वायर भी करते हैं, है ना। अगर हम किसी भी पॉजिटिव इंटीजर को डिवाइड करते हैं यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम के हेल्प से और बोथ साइड में स्क्वायर करते हैं तो फिर हमारा जो फॉर्म आएगा वो यही दो फॉर्म में रहेगा हमेशा। लेकिन अगर स्क्वायर नहीं करता हूँ मैं उसका तो ये फॉर्म रहेगा three q, three q plus one और three q plus two. I hope ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। और आज का ये दो सवाल हमारा बोलने का एक्चुअल मतलब था, ये दो सवाल सॉल्व करने का उद्देश्य था, वो आपको समझ में आ गया होगा। तो फिर अब आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलेंगे आपसे कुछ और क्वेश्चन के साथ, कुछ और नए टॉपिक्स के साथ, कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। और हाँ, इस एक्सरसाइज के एक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव बच गया है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उसे खुद से सॉल्व करें। अगर आपसे वो सॉल्व ना हो तो आप कमेंट में डालें कि सर मैं क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व नहीं कर पाया, काइंडली क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए आप वीडियो बना दें। डेफिनेटली मैं अगले वीडियो में क्वेश्चन नंबर फाइव ही डालूंगा फिर, अगर उस तरह का कमेंट आया तो। मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, टेक केयर, गुड बाय।